दोस्तों नमस्कार, कर्नल अजय CEO Ajayastromoneyguru first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूँ। आज 24 मई सन 2023 बुधवार। दोस्तों उत्तर प्रदेश और वेस्ट बंगाल की मूंगफली की फसलों के ऊपर बात करेंगे, साथ साथ ताज़ा भाव और मूंगफली डीओसी के ऊपर पूरी जानकारी इस शो में आपसे साझा करेंगे। हमारे शो को अंत तक ध्यान से सुने और यदि आप हमारे चैनल पर नए नए हैं, पहली बार आए हैं तो उसको सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए यदि पसंद आए तो। जानिए पूरी रिपोर्ट विस्तार से। दोस्तों मूंगफली में अब उठाक पटाख होने की संभावना बन गई है क्योंकि वेस्ट बंगाल और यूपी की शानदार फसल के समाचार मिल रहे हैं। उससे पहले जानिए मूंगफली और मूंगफली दाना और मूंगफली तेल के ताज़ा भाव। दोस्तों 23 मई को मूंगफली के भाव जयपुर में 6800 से 7400 के, के बीच में रहे। क्वालिटी अनुसार जोधपुर में चौहत्तर सौ से पचहत्तर सौ और बीकानेर के अंदर पिचहत्तर सौ से 8000 के भाव रहे। साथ साथ मेड़ता के अंदर अड़सठ सौ से चौहत्तर सौ और जूनागढ़ के अंदर अठहत्तर सौ पचास, अठहत्तर सौ पचहत्तर से इक्यासी सौ पच्चीस के बीच में रहे। गोंडल के अंदर पैंसठ सौ से सतहत्तर सौ पचास और राजकोट गुजरात में बासठ सौ पचास से पचहत्तर सौ के भाव रहे। अब मूंगफली दाने के भाव के ये चालीस पचास काउंट का का दाम का दा, दाने का भाव ग्यारह हज़ार चार सौ, पचास साठ काउंट का भाव ग्यारह हज़ार एक सौ और साठ सत्तर काउंट का भाव दस हज़ार नौ सौ रहा। सत्तर से अस्सी काउंट का भाव दस हज़ार सात सौ और अस्सी नब्बे का काउंट दस हज़ार चार सौ के भाव रहा। जो ये भाव जयपुर के हैं। अब जोधपुर के भाव मूंगफली दाने के चालीस से पचास काउंट के ग्यारह हज़ार तीन सौ और पचास से साठ दस हज़ार आठ सौ के भाव रहे। साठ से सत्तर काउंट के भाव दस हज़ार चार सौ के थे। अब बीकानेर की बात कर लेते हैं। बीकानेर में मूंगफली दाने के भाव चालीस से पचास काउंट के भाव ग्यारह पाँच सौ, फिफ्टी ऑब्लिक सिक्सटी के भाव ग्यारह दो सौ और सिक्सटी ऑब्लिक सिक्सटी फाइव के भाव दस हज़ार आठ सौ रहे। सिक्सटी ऑब्लिक सेवेंटी काउंट के भाव दस हज़ार पाँच सौ के भाव बताए जा रहे हैं। अब बात करते हैं मूंगफली तेल की। बीकानेर के अंदर 1520, चेन्नई के अंदर 1660 और गोंडल के अंदर 1625 ग्राउंडनट तेल यानी मूंगफली ऑयल की बात कर रहे हैं। और जामनगर के अंदर ये 1625 के भाव थे। हैदराबाद के अंदर 1590 और मुंबई में 1625, राजकोट गुजरात में 1625 के भाव थे। अब बात होगी मूंगफली खल यानी अडो, अडोनी सैंतीस हज़ार के भाव हैं, चल के रे सैंतीस हज़ार के भाव हैं और बीकानेर अड़तीस हज़ार से तियालीस हज़ार के भाव ये हैं मूंगफली खल के। अब जानिए आगे की रिपोर्ट। दोस्तों खबर निकल के आ रही है कि गुजरात में लगभग अस्सी हज़ार टन और उत्तर प्रदेश में लगभग ढाई लाख टन मूंगफली की फसल होने का एक मोटा अनुमान लगाया जा रहा है। उत्तर प्रदेश की मूंगफली की, की, की का अराइवल का प्रेशर शुरू होने के बाद जुलाई में मूंगफली के दाम के ऊपर एक कयास लगाया जा रहा है और कुछ व्यापारी इसमें घटने की भी बात कर रहे हैं। गौरतलब है गुजरात में मूंगफली सत्तर से अस्सी हज़ार टन फसल होने का अनुमान, बनासकांठा में पचास से पचपन हज़ार और साबरकांठा में दस से पंद्रह हज़ार और सौराष्ट्र में पाँच से दस हज़ार टन मूंगफली की फसल होने का अनुमान है। उत्तर प्रदेश में मूंगफली ढाई ढाई लाख टन की फसल का अनुमान जो पाँच से दस जून को आवक शुरू होने की उम्मीद है कि अगले पंद्रह दिन में 20 जून से आवक जो मूंगफली की होगी वो बिल्कुल पीक पे हो सकती है। उत्तर प्रदेश की मूंगफली का, का आयल लगभग बावन से छप्पन प्रतिशत और खली का प्रतिशत और जावा टाइप पचास से साठ और अस्सी से नब्बे काउंट मिलेगा। इसमें सत्तर से पचहत्तर प्रतिशत मूंगफली दाना और पच्चीस से तीस प्रतिशत क्रशिंग में जाएगी, ऐसी उम्मीद है। गुजरात में नई ग्रीष्मकालीन मूंगफली की आवक लगभग एक हफ्ता से दस दिन में चालू हो जाएगी और जून के मध्य तक ये पीक पे होगी और इसके भाव अभी पंद्रह सौ से पंद्रह सौ पच्चीस रुपये प्रति मन बताया जा रहा है। उत्तर प्रदेश जो एक महत्वपूर्ण राज्य है मूंगफली के उत्पादन का, उत्तर प्रदेश की आवक का प्रेशर शुरू होने के बाद जुलाई में मूंगफली के भाव घटने की उम्मीद लगाई जा रही है और मूंगफली दाने के भाव में पाँच से आठ रुपए की कुछ गिरावट हो, ऐसा कुछ व्यापारियों का मानना है। मूंगफली का, का तेल का भाव 10 किलो के 1625 से 1650 है और आपको डिटेल में हमने अभी आपको मूंगफली का दाना काउंट वाइज और मूंगफली के का डीओसी और मूंगफली के पूरे भाव आपको अभी शो के प्रथम भाव में दिखाए हैं। तो दोस्तों एक और महत्वपूर्ण ये भी बात है कि उत्तर प्रदेश की मूंगफली का आवक प्रेशर बढ़ने के बाद मिड जून के अंदर ये देखने वाली बात रहेगी क्या तेजी रहेगी या मंदी। गुजरात की करीबन एक, एक लाख और जो जबकि कुछ व्यापारी लोग बता रहे हैं कि और सत्तर से अस्सी हज़ार, लेकिन कुछ लोग गुजरात की फसल एक लाख टन के ऊपर भी बात कर रहे हैं। तो दोस्तों उत्तर प्रदेश की लगभग एक से एक दशमलव सात पाँच लाख टन की भी कुछ लोग बात कर रहे हैं और पश्चिम बंगाल की मूंगफली की फसल चालू वर्ष में काफ़ी अच्छे होने का अनुमान लगाया जा रहा है। पश्चिम बंगाल की फसल की पहली बार इफेक्ट मार्केट में होने की संभावना है, लेकिन इस फसल का शॉर्ट टाइम का जो स्पान पीरियड है, लाइफ पीरियड, वो छोटा होता है, क्यों छोटा होगा क्योंकि ये मिक्सिंग में अधिक उपयोग होती है। पश्चिमी बंगाल की मूंगफली की फसल सुपर टाइप की जो होती है वो जावा के साथ मिक्सिंग में अक्सर काम होता है। मूंगफली का, का की साइन मात्रा पंद्रह दिन से अच्छी दिखती है और उसके बाद कलर चेंज होता है। फिलहाल साउथ इंडिया में के जावा मूंगफली का दाना 80 से 90 काउंट का प्रति किलो 108 और 50 से 60 काउंट का दाना 117 से 118 रुपये बताया जा रहा है, जबकि टीजे वैरायटी का जून डिलीवरी का भाव 80 से 90 काउंट का 104 से 105 रुपए और एक 50 से 60 काउंट का भाव एक सौ आठ सौ, एक सौ आठ रुपये से 109 रुपये बताया जा रहा है। चालू वर्ष में प्योर जावा वैरायटी की माल की कमी रहने से जावा और टीजे वैरायटी के बीच का फर्क लगभग चार रुपये का रहने की उम्मीद है। मिड जून में उत्तर प्रदेश की मूंगफली का प्रेशर पीक पे होगा और जावा 80 से 90 काउंट का भाव उस समय कुछ घट सकता है। तो दोस्तों ये एक अनुमान लगाया जा रहा है। आप तिलहन पे सरसों, मूंगफली, सोयाबीन, इन सभी की जानकारी के लिए हमारे चैनल पे बने रहिए और विशेष रिपोर्ट के लिए संपर्क कीजिए। All the very best, good luck, happy trading.